तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एक ऐसी found footage supernatural horror movie को जो कि 1999 की one of the most successful horror movie थी, जिसका नाम है the Blair witch project. और इसके बारे में मैंने अपनी लास्ट टू लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि अगर कमेंट ढेर सारे आते हैं, लाइक्स आते हैं, तो मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। ट्रस्ट मी, ये वीडियो और ये मूवी बहुत ही बढ़िया है और इसका अगला पार्ट भी है, तो जल्दी से जल्दी अगले पार्ट के लिए लाइक कर दो। और अब अपने सजेशन तो आप कॉमेंट सेक्शन में लिख ही सकते हो शाउट आउट के लिए, तो जल्दी से जल्दी कमेंट कर दीजिए कि आपको अगली मूवी या फिर सीरीज किसके ऊपर देखनी है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की जो कहानी है ना वो 1994 के टाइम की दिखाई गई है, जहां पर एक ग्रुप होता है जो कि एक जंगल के अंदर जाता है, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि वो witch से हॉन्टेड है और उसके बाद में जो होता है वो बहुत ही भयानक है। तो मूवी की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है तीन लोगों को, जिसके अंदर हैदर होती है जो कि डॉक्यूमेंट्री डायरेक्टर है, उसका दोस्त जॉश जो कि कैमरामैन है, और माइकल यानी कि माइक जो कि एक साउंड और कैमरामैन है, जो कि किसी जंगल की तरफ जा रहे होते हैं एक डॉक्यूमेंट्री को कवर करने। और ये हमको पता चलता है कि हैदर असल में यहाँ पर एक किताब को पढ़ रही थी जो कि जंगल सर्वाइवल के ऊपर होती है। खैर अब वो अपने ट्रिप के लिए खाना खरीद लेते हैं और बर्केट्सविल नाम के एक छोटे से विलेज के लिए निकल जाते हैं जो कि मैरीलैंड में है। यहाँ पर हैदर कैमरा के सामने शहर की हिस्ट्री के बारे में बता रही थी। अब उस गांव के अंदर वो बहुत सारे लोगों से blair witch के बारे में पूछते हैं। अब हमको वहाँ की कहानियां सुनने को मिलती हैं, जैसे कि वहाँ पास के ही जंगल में एक witch रहती है जो कि लोगों को मार देती है। असल में लोकल लोग उनको ये बताते हैं कि वहाँ पर रस्टिन पार नाम का एक हर्मिट यानी कि सन्यासी रहा करता था जंगलों में, और उसने 7 बच्चों को किडनैप कर लिया था 1940s के टाइम पर, और उसने उन बच्चों को अपने घर के बेसमेंट में ले जाकर मार दिया था और उसने उन सभी को पेयर्स के अंदर मारा था यानी कि जोड़ों में, और एक बच्चे को कॉर्नर में खड़ा कर दिया था। इनफैक्ट यहाँ पर एक मैरी ब्राउन नाम की भी एक महिला होती है जिसने witch को देखने का दावा उनसे किया था और witch के बारे में भी वो उनको कुछ इन्फॉर्मेशन देती है। खैर अब वो तीनों ही वुड्स की तरफ निकल जाते हैं जो कि नॉर्थ बर्केट्सविल में था। अब वहां पर जाने पर उनको दो मछुआरे मिलते हैं जो कि उनको ये बताते हैं कि ये जंगल हॉन्टेड है और उन्हें यहाँ से चले जाना चाहिए। इनफैक्ट वो एक यंग लड़की रॉबिन वीवर के बारे में बताते हैं जो कि 1888 के टाइम पर गायब हो गई थी, और जब वो 3 दिन के बाद में आई तो उसने एक ओल्ड वुमन के बारे में बताया था जिसके जो पैर थे वो कभी भी ग्राउंड को टच नहीं करते थे। मेरे ख्याल से वही witch होगी। अब ये तीनों ही कॉफिन रॉक की तरफ हाइकिंग पर जाते हैं जहां पर 5 लोग मरे हुए पाए गए थे जिनको रिचुअलिस्टिकली मर्डर किया गया था, वो भी 19th century के आसपास, जिसके बाद में उनकी बॉडीज भी डिसअपियर हो गई थी। खैर इतने सारे फोकलोर्स को और कहानियों को सुनने के बावजूद भी वो नहीं मानते और अगले दिन ही सुबह वो जंगल के लिए निकल जाते हैं और एक रोड साइड पर अपनी कार को पार्क कर देते हैं और जंगल के अंदर चलने लगते हैं। कुछ ही देर के बाद में वो एक जगह पर कैंप लगा देते हैं और मजे करने लगते हैं। खैर कुछ ही देर के बाद में जॉश को कुछ आवाज सुनाई देती है और वो उसको सीरियसली नहीं लेता।
अब कुछ ही देर चलने के बाद में उनको कुछ डिजाइन में रखा हुआ एक रॉक मिलता है जिसको कैर्न कहा जाता है, यानी कि छोटे छोटे स्टोन्स होते हैं जिनको एक के ऊपर एक रख दिया जाता है। और इस चीज के बारे में मैरी ब्राउन ने उनको बताया भी था। अब उसी रात उनको बहुत सारी वियर्ड नॉइसेस सुनने को मिलती हैं, जैसे कि किसी पेड़ की जड़ के ऊपर किसी ने पैर वगैरह रखा हो या फिर वो टूट रही हो। और माइक वहां पर जाना नहीं चाहता था और इसलिए वहां पर सब डर जाते हैं। अब अगली सुबह सब वापस घर के लिए निकल जाते हैं और कार तक पहुंचने के लिए रास्ते में कंफ्यूज हो जाते हैं। अब कुछ ही देर के बाद में उनको सेम डिजाइन में रखे हुए कर्न्स मिलते हैं, यानी कि वही स्टोन्स मिलते हैं, जिसको देखकर ये लोग डर जाते हैं। और जब जॉश हैदर से मैप मांगता है तो हैदर को पता चलता है कि उसने वो खो दिया है। तीनों में बहुत ज्यादा बहस हो जाती है मैप को लेकर, जो कि काफी वियर्ड था कि मतलब जंगल के अंदर आपने मैप खो दिया है, जबकि हमने एक ऐसा सीन देखा था जहां पर हैदर ने माइक को मैप दिया था, लेकिन माइक ने इनिशियली इस चीज को रिफ्यूज कर दिया। लेकिन कुछ ही देर आगे जाने के बाद में माइक ये बोलता है कि उसने मैप को यहाँ पर एक नदी के अंदर फेंक दिया था, वो भी फ्रस्ट्रेशन में आकर। मतलब एक तो आप खो चुके हो और आपने मैप को गुस्से में कहीं फेंक दिया, वो भी एक नदी के अंदर, जिसको आप वापस भी नहीं ला सकते। खैर इन सब चीजों पर गुस्सा करते हुए वो आगे बढ़ते हैं और वहां पर उनको वियर्ड सी स्टिक फिगर्स लगी हुई मिलती हैं, जो कि बहुत ही अजीब थी, जो कि किसी जादू टोना की चीज लग रही थी, यानी कि वूडू डॉल्स वगैरह। खैर इन चीजों को देखकर ये बहुत डर जाते हैं और उससे कुछ ही आगे जाकर वो टेंट को लगा लेते हैं, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि वहां पर उनको रात तो गुजारनी ही थी। अब रात को टेंट के बाहर से बहुत क्रीपी आवाजें सुनाई देती हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। वहां पर बच्चे भी हंस रहे होते हैं, कोई चल रहा होता है और उनके टेंट को कोई बाहर से अंदर की तरफ पुश भी करता है, जो कि काफी भयानक था। इस हादसे से ये तीनों बहुत ही ज्यादा घबरा जाते हैं और वहां से भागने लगते हैं। खैर अब यहाँ पर एक सीन ऐसा भी आता है जहां पर इनके टेंट के सर्कल में 7 पत्थरों को रखा गया था, जिसमें से एक को जॉश जो होता है वो लात मार देता है, लेकिन वहीं पर हैदर जो होती है वो उसको पकड़कर उसको किस करती है और वहीं पर रख देती है, यानी कि वो पत्थरों की डिसरेस्पेक्ट करना नहीं चाहती थी। Then उसके बाद में अगले दिन उनके टेंट के इर्द गिर्द उनको 3 पत्थर मिलते हैं, जो कि उन तीनों को रिप्रेजेंट कर रहे थे, यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ supernatural जरूर चल रहा था। खैर अब वो ये देखते हैं कि उनका सारा सामान वहां पर बिखरा हुआ था और जॉश की चीजों के ऊपर कुछ स्लाइमी सा लगा हुआ था। फिर वहां से ये लोग निकल जाते हैं, लेकिन बहुत चलने के बाद भी उनको ये लगता है कि वो घूमकर सेम जगह पर ही आ गए हैं और वहां पर सभी लोग हार मानने लगते हैं, लेकिन फिर भी किसी तरह से वो आगे बढ़ते हैं और उसी रात को जॉश भी गायब हो जाता है। अब अगली सुबह वो जॉश को ढूंढने के लिए निकलते हैं, लेकिन ढूंढने के बाद भी वो नहीं मिलता और वो टेंट लगाकर सो जाते हैं रात को। फिर उनको रात में ही जॉश की आवाजें सुनाई देती हैं जिसमें जॉश रो रहा था। उनको ढूंढने पर भी जॉश नहीं मिलता। अब इस चीज के ऊपर वो एक थ्योरी देते हैं कि जो उसकी आवाज है वो असल में उसकी नहीं है, बल्कि वो जो witch है वो उसकी आवाज है और वो जॉश की आवाज में बोल रही है ताकि वो उनको टेंट से बाहर निकाल कर डीपली अंदर जंगल में ले जाए और उनको मार दे। यानी कि अब ये दोनों witch वाली फोकलोर पर यकीन कर रहे थे।
खैर अब अगली सुबह हैदर कैंप के बाहर एक स्टिक बंडल को देखती है जो कि रैप अप किया गया था किसी चीज के ऊपर। और यहाँ पर हम एक इमोशनल सीन को भी देख पाते हैं जहाँ पर माइक वहीं पर बैठा हुआ था और बहुत ही ज्यादा घबराया हुआ था। तो हैदर वहां पर आती है और उसको कंफर्ट करती है। तो यहाँ पर हम उनके मेंटल स्टेट को देख सकते हैं कि वो कितने ज्यादा डरे हुए थे और कितने घबरा रखे थे। खैर अब हैदर उस स्टिक बंडल को खोलती है जिसके अंदर किसी के बाल, एक दांत और कुछ फ्लैश होता है और साथ ही साथ खून भी था। प्रोबेबली यहाँ पर यह जॉश का ही होगा। खैर अब ये देखकर हैदर बहुत डर जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। उसी रात को अब जॉश की आवाज भी सुनाई देती है और उसका पीछा करते हुए दोनों को एक टूटा हुआ घर मिलता है जहां पे जगह जगह बच्चों के हैंड प्रिंट्स होते हैं। और सबसे शॉकिंग बात ये थी कि ये वही घर था जो कि उसी हर्मिट का था, यानी कि रस्टिन पार का। पर उससे भी भयानक बात ये थी कि इस घर को उसी टाइम पर जला दिया गया था, तो ये आज तक ऐसा कैसे है? और दोस्तों इसके बारे में मैं आपको इस मूवी के सीक्वल में बताऊंगा। हालांकि इस मूवी की भी मैं आपको काफी सारी थ्योरीज बताऊंगा, लेकिन जो अगली मूवी होने वाली है ना, उसके अंदर तो ये दोनों ही मूवीज जुड़ जाती हैं और इतनी थ्योरीज निकल कर आती हैं कि दिमाग ही चकराने लगता है। अब वहां से इनको जॉश की आवाज आ रही थी, यानी कि इस घर के अंदर से। माइक अब जॉश की आवाज का पीछा करते हुए ऊपर के फ्लोर में जाता है जिसके पीछे हैदर भी जाती है। ऊपर कोई भी नहीं होता, फिर भी आवाज आ रही थी और माइक नीचे बेसमेंट में दौड़ने लगता है। वहां पे जाते हुए हम देखते हैं कि माइक का कैमरा अचानक से गिर जाता है और उसके बाद में सीन शिफ्ट होता है जहां पर हम हैदर को देखते हैं जो कि माइक माइक चिल्लाते हुए नीचे आ रही थी बेसमेंट के अंदर। और वहां पर वो माइक को देखती है जो कि दीवार की तरफ फेस करके खड़ा हुआ था। जैसा कि उस फोकलोर के अंदर बताया गया था कि रस्टिन पार ने एक बच्चे को फेस की तरफ वॉल करके खड़ा कर दिया था और बाकी दो लोगों को उसने पेयर्स में मारा था। और ये सब रस्टिन से किसी और ने नहीं बल्कि उसी blair witch ने करवाया था। ऐसा उसने एक इंटरव्यू के दौरान भी यहाँ पर एडमिट किया था। खैर ये सारी चीजें अगले पार्ट से रिलेटेड हैं और ये सारी चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि अगले पार्ट के लिए आप थोड़े से एक्साइटेड हो जाओगे। खैर अब ये देखकर हैदर बहुत डर जाती है क्योंकि माइक वहां पर ऐसे खड़ा हुआ था जो कि बहुत ही वियर्ड था। वो उसको काफी बार चिल्लाकर बुलाती है लेकिन वो कोई भी रेस्पॉन्स नहीं देता। I mean ये किसी रियल डीमन या फिर किसी और को देखने से ज्यादा डेंजरस है। लेकिन तभी हम ये देखते हैं कि हैदर का कैमरा अचानक गिर जाता है और उसके ऊपर कोई अटैक कर देता है और बूम। इसी के साथ में the Blair Witch Project movie यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी the Blair Witch Project movie की कहानी। अब देखो बात करते हैं यहाँ पर दो चीजों के बारे में। सबसे पहला तो इस मूवी के बारे में ये कहा गया था कि यहाँ पर जो witch है उसके अंडर में ही ये सब हुआ है। कुछ लोग ये मानते हैं कि जॉश को यहाँ पर उस witch ने पजेस किया था और वो जो दांत, हेयर और वहां पर फ्लैश का टुकड़ा मिला था वो किसी और का नहीं बल्कि जॉश का ही था। कई लोग ये मानते हैं कि जॉश ने ही पोजेशन के चलते उन दोनों को मार दिया, यानी कि माइक को और हैदर को।
तो फिलहाल आप यहाँ पर ये समझ लीजिए कि दुनिया के अंदर 50% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो कि ये मानते हैं कि यहाँ पर एक witch थी, और 50% से थोड़े से कम लोग ऐसे हैं जो कि ये मानते हैं कि इस मूवी के अंदर कोई भी witch नहीं थी, बल्कि ये सब जॉश और माइक का एक प्लान था हैदर को मारने का। जी हाँ, एक और बहुत ही अजीब सी थ्योरी यह है कि हैदर माइक को पहले से नहीं जानती थी और खाली जॉश ही उसको जानता था। तो क्या ऐसा हो सकता है कि जॉश और हैदर पहले बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड रहे होंगे और शायद से बाद में उसने बदला लेने के लिए हैदर को यहाँ पर मार दिया होगा? क्योंकि देखो ये मूवी काफी ज्यादा क्लेवर है। कई हिंट्स ऐसे दिए गए हैं जहां पर ऐसा लगता है कि वहां witch थी, लेकिन कई हिंट्स ऐसे दिए गए हैं जैसे कि जॉश और माइक दोनों ही मिले हुए थे। जैसे कि जंगल के अंदर सर्वाइव करने के लिए हैदर पढ़ रही थी, लेकिन हमको ये दिखाया जाता है कि जॉश और माइक ही वहां पर टीम को लीड कर रहे होते हैं। उनका कंपास ठीक से काम नहीं करता। यहाँ पर यह भी हो सकता है कि वो शायद से खराब ही कंपास लेकर आए होंगे। बाकी ये स्टिक फिगर्स को बनाना, स्टोन्स को ऐसे रख देना कोई भी नॉर्मल बात है, ऐसा कोई भी कर सकता है। और सबसे बड़ी बात कि जंगल में खोने के बावजूद भी जॉश और माइक वहां पर दोनों ही जोक कर रहे होते हैं। I mean mic ने वहां पर नदी के अंदर मैप फेंक दिया फ्रस्ट्रेशन में आकर, जबकि उसकी सबसे ज्यादा उनको जरूरत थी, जो कि काफी ज्यादा वियर्ड है। लेकिन इसको काउंटर ये थ्योरी करती है कि witch जो है वो उनके दिमाग के साथ में खेल रही थी और उसने ही ऐसा उनसे करवाया। बाकी जॉश यहाँ पर बीच में ही अचानक से गायब हो जाता है और उसके बाद में दिखाई भी नहीं देता, सिर्फ उसकी आवाजें आती हैं जिसके चलते वो सभी को ल्योर करता है उस ओल्ड घर में। बाकी वहां पर पाइल ऑफ स्टिक्स के ऊपर टी शर्ट थी जॉश की और अंदर दांत था, वहां पर खून था, हेयर था। तो हो सकता है कि शायद से इसके लिए उसने प्री प्लानिंग करी होगी कि वो सारी चीजें रिकॉर्ड कर लेंगे और ऐसा दिखाएंगे कि जैसे कि हैदर को किसी supernatural एंटिटी ने मारा है, क्योंकि गायब होने के बाद तो वो बिल्कुल भी कैमरा के ऊपर नहीं आया था। एक और चीज ये थी कि माइक को इतने अंधेरे में घर दिख कैसे गया। दूसरी बात, उसको घर के अंदर का सारा रास्ता पता था कि पहले ऊपर जाना है फिर बेसमेंट के अंदर जाना है, और वो बिल्कुल फोकलोर के अकॉर्डिंग ही वहां पर खड़ा हुआ था। ना ही वो कुछ बोलता है, ना ही कुछ कहता है, ना ही कुछ सुन पाता है, जो कि काफी ज्यादा वियर्ड था। और एंड में हैदर कुछ देखती भी है जिसके बाद वो चिल्लाती है और सडनली उसके ऊपर कोई अटैक कर देता है और कैमरा नीचे गिर जाता है, जिसके साथ ही मूवी खत्म हो जाती है। तो माइट भी ऐसा हो सकता है कि ये सारी चीजें जॉश और माइक ने प्लान करी होंगी और उसके बाद में वो कहीं भाग गए होंगे। लेकिन फिर मन में एक ख्याल और आता है कि ऐसा करने के बाद में क्या पुलिस उनके घर पर नहीं जाएगी या फिर उनको ढूंढेगी नहीं, या फिर अगर ऐसा ही है तो वो हैदर को भी ढूंढने आएगी, माइक को भी ढूंढेगी और सबको ढूंढने जाएगी, सबसे सवाल जवाब करेगी। लेकिन ये सारी चीजें तब वैलिड होती हैं जब इसका पार्ट 2 नहीं आता, जो कि इसका डायरेक्ट सीक्वल है, यानी कि blair witch project का, जो कि 2016 के अंदर रिलीज किया गया है, जो कि इस मूवी की कहानी को डायरेक्टली फॉलो अप करता है। अब ये सारी की सारी वो थ्योरीज हैं जो कि पूरे इंटरनेट पर फिलहाल रिवॉल्व करती हैं कि वहां पर कोई भी witch नहीं थी, लेकिन मेरा पर्सनली ये मानना है कि वहां पर जंगल के अंदर witch है और इसका रीजन क्या है ये मैं आपको सेकंड पार्ट में डिटेल में बताऊंगा। एंड ट्रस्ट मी, वो पार्ट यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग है अगर आप witch वाले एंगल से या फिर horror के एंगल से देखोगे तो। एंड ऑब्वियस सी बात है कि जो आइकॉनिक blair witch project है, यानी कि ये वाली मूवी है, इसको कोई बीट नहीं कर सकता।
क्योंकि इस मूवी का जो अनसेटलिंग सा माहौल है और यहाँ पर जो बहुत ही ज़्यादा एम्बिगुअस एंडिंग है, और सबसे बड़ी बात कि हमको कुछ भी कैमरा के ऊपर दिखता ही नहीं है कि वहाँ पर हो क्या रहा है। लाइक वहाँ पर कोई witch है या फिर कोई क्रीचर है, हमको पता नहीं चलता, या फिर वहाँ पर कोई इंसान है जैसे कि जॉश है या फिर और भी उसके कोई टीममेट्स हैं। तो यही इस मूवी को इतना ज़्यादा स्केरी बनाती है। ये जो मूवी है ना वो मात्र $50,000 में बनी थी और जो फाइनल कॉस्ट आई थी यानी कि एडिटिंग वगैरह करके उसकी कॉस्ट जो थी वो $2 लाख के आसपास थी। लेकिन इस मूवी ने कमाए थे $250 मिलियन, जी हाँ, जो कि बहुत ही ज्यादा है। और इस मूवी को उस टाइम पर ऐसा प्रमोट करा गया था कि उसके जो एक्टर्स हैं वो मिसिंग हैं या फिर नहीं रहे हैं, जिसकी वजह से ये काफी ज्यादा सक्सेसफुल हो गई थी और सबको ऐसा लग रहा था कि ये बिल्कुल रियल मूवी है क्योंकि इसका माहौल ही ऐसा अनसेटलिंग टाइप का है। लेकिन ट्रस्ट मी, इसका पार्ट 2 भी बढ़िया है, आपको देखने में जरूर मजा आएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि पार्ट 2 जल्दी से जल्दी आए तो कमेंट जरूर कर देना। और भाई हाँ, blair witch पार्ट 2 के लिए कम से कम 5000 लाइक्स हो जाने चाहिए, तो जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।